हेलो गाइस, आप सभी का bala ki rasoi यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज की रेसिपी है महाशिवरात्रि के अवसर पर हम व्रत की थाली तैयार करेंगे। तो आइए बनाते हैं व्रत की थाली। शिवरात्रि स्पेशल में आज हम व्रत की थाली तैयार करेंगे। तो सबसे पहले हम आलू की सब्जी बनाएंगे। ये मैंने एक सॉस पैन लिया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा ऑयल डालूंगी। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें एक छोटा चम्मच जीरा डाल दूंगी और जीरा हमारा चटक चुका है। अब मैं इसमें थोड़ा सा अदरक और हरी मिर्च चॉपर में चॉप की हुई है, ये डाल दूंगी और साथ ही मैं ये टमाटर डाल दूंगी। ये मैंने एक बड़ा टमाटर लिया था जिसको मैंने चॉपर में चॉप कर लिया कर लिया था। अब मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक डालूंगी और छोटा स्पून में चौथाई चम्मच काली मिर्च डाल दूंगी इसमें और इसे अच्छे से भून लूंगी मैं। ये हमारे टमाटर का मसाला भून चुका है और ये मैंने एक बड़ा उबला हुआ आलू लिया है, इसको मैंने मैश कर लिया था। और अब मैं इसमें पानी डालूंगी। ये लगभग मैंने एक छोटी कटोरी के आसपास पानी डाला है और सब्जी को मैं पकने दूंगी। जब तक मेरी सब्जी तैयार होती है बनके तब तक मैं तब तक मैं चावल तैयार कर लूंगी। सॉस पैन लिया है, इसमें मैं थोड़ा सा ऑयल डालूंगी। मैंने चावल लिए हैं सामक के, ये मैंने एक आधी कटोरी ये सामक के चावल लिए हैं और इसको मैंने भिगो दिया है दस मिनट के लिए। अब मैं इसमें एक छोटा चम्मच जीरा डाल दूंगी। साथ ही इसमें आठ से दस में छोटे छोटे कड़ी पत्ता डाल दूंगी और अब मैं ये सामक के चावल डाल दूंगी इसके अंदर। साथ ही मैं ये इसमें एक कटोरी पानी डाल दूंगी।
और थोड़ा सा पानी और डालूंगी मैं इसमें। और अब मैं इसमें चौथाई चम्मच काली मिर्च डाल दूंगी और स्वाद के अनुसार इसमें नमक डालूंगी मैं। और इसे मैं ढक के पकने दूंगी। जब तक हमारे चावल बनते हैं तब तक मैं पकौड़ों की तैयारी कर लेती हूँ। ये मैंने एक आलू लिया है, इसको मैंने इस प्रकार से लंबे लंबे टुकड़ों में कट कर लिया है। इस आलू को मैंने इस बाउल के अंदर डाल दिया है और साथ ही ये मैंने कुट्टू का आटा लिया है। ये मैंने डेढ़ सर्विंग स्पून कुट्टू का आटा डाल दिया है इसके अंदर। कि मैं थोड़ा सा इसमें जीरा, काली मिर्च और स्वाद के अनुसार नमक डालूंगी इसमें। ये अदरक और हरी मिर्च का ये मैंने चॉपर में चॉप करके रख रखा है, ये भी थोड़ा सा डाल दूंगी। और थोड़ा सा हरा धनिया डाल दूंगी। मैंने मैंने पहले से ही हरा धनिया काट के रखा हुआ है। और इसका मैं घोल बनाकर तैयार कर लूंगी। थोड़ा सा मैं पानी डालूंगी इसमें। और ये हमारे पकौड़े का पेस्ट तैयार हो चुका है। और इधर हमारी ये आलू की सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। अब मैं इसमें थोड़ा सा धनिया डाल दूंगी और इसे मैं एक बाउल में सर्व कर लूंगी। गैस को बंद कर देती हूँ मैं। ये मैंने पकौड़ों के लिए ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। जब तक हमारा ऑयल गर्म होता है तब तक मैं चावल चेक कर लेती हूँ। चा, चावल को चेक कर लेते हैं हम। और ये हमारे चावल बनकर तैयार हो चुके हैं। गैस को मैं बंद कर दूंगी और चावल को भी मैं एक कटोरी में निकाल लूंगी। और ये हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। अब मैं पकौड़े बना लेती हूँ। और ये हमारे पकौड़े फ्राई होने लगे हैं। ये पकौड़े फ्राई हो चुके हैं, इन्हें मैं प्लेट में निकाल लूंगी।
अब मैं जिसमें मैंने पकोड़े का पेस्ट बनाया था इसी के अंदर मैं पूरी का आटा गूंथ कर तैयार करूंगी। ये मैंने एक आलू को मैश कर लिया था हाथ से, ये मैं इसमें डाल देती हूँ और ये मैं आटा डाल देती हूँ इसके अंदर। थोड़ा सा मैं धनिया डाल दूंगी इसके अंदर और अदरक और हरी मिर्च चॉपर में चॉप किया हुआ ये भी डाल दूंगी। नमक डाल दूंगी थोड़ा सा और इसका मैं आटा गूंथ कर तैयार कर लूंगी। मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूंगी, थोड़ा सा पानी डाल के इसका आटा गूंथ कर तैयार कर लूंगी मैं। और ये हमारा आटा अच्छे से मिक्स हो चुका है। थोड़ा सा ऑयल डालूंगी और ये आटा हमारा गूंद कर तैयार हो चुका है। इसे मैं एक साइड में रख दूंगी। ये मैंने एक आलू को इस प्रकार से चिप्स के लिए कद्दूकस करा था और ये कितने अच्छे से कद्दूकस हुए हैं चिप्स बनाने के लिए। मैं इसके चिप्स बनाऊंगी। हमारा गरम है, मैं इसी में फ्राई कर लूंगी इसको और मैं थोड़े थोड़े करके ही फ्राई करूंगी। एक आलू है ये, इसको दो बार में फ्राई करूंगी मैं। कितने अच्छे से आलू के चिप्स बनकर तैयार हुए हैं। इन्हें मैं प्लेट में निकाल लूंगी और बाकी बचे भी फ्राई कर लूंगी। और ये चिप्स भी हमारे फ्राई हो चुके हैं, भी मैं प्लेट में निकाल लूंगी। कितने अच्छे से फ्राई हुए हैं चिप्स हमारे। ये मैंने एक सॉस पैन लिया है। अब हम आलू का हलवा बनाएंगे। ये मैंने एक छोटा चम्मच घी लिया है देसी। ये मैंने एक आलू को कद्दूकस कर लिया है। घी हमारा पिघलने लगा है। अब मैं इसमें ये आलू डाल दूंगी। इसे भून लूंगी आलू को मैं अच्छे से। और इसी के अंदर मैं ये दो मैंने इलायची ली थी, इसको मैंने कूट लिया है दरदरा। आलू हमारा भूनने लगा है।
और अब मैं इसी के अंदर ये दो चम्मच मैंने चीनी ली है, ये चीनी डाल दूंगी और चीनी को मेल्ट होने तक मैं इसे पकने दूंगी। और अब मैं इसमें ये मैंने पांच से छह बादाम लिए थे, इनको मैंने लंबे में कट कर लिया है, ये भी मैं इसमें डाल दूंगी। और चीनी हमारे अच्छे से मेल्ट हो चुकी है, हमारा बनकर तैयार हो चुका है। इसे मैं एक कटोरी में निकाल लूंगी। अब मैं इस आटे से पूरियां बनाकर तैयार करूंगी। मैं हाथ की मदद से ही पूरियां बनाऊंगी, मैं बेलूंगी नहीं। हाथ पे थोड़ा सा ऑयल लगा लेती हूँ। आप चाहे एक पॉलीथीन की मदद से इसको बेल सकते हैं। हमारा ऑयल भी गर्म है और पूरी को मैं अच्छे से सेक लूंगी। इसी प्रकार से मैं दूसरी पूरी भी बना लूंगी। ये हमारी पूरी सीख कर तैयार हो चुकी है और दूसरी पूरी को मैं डाल देती हूँ साथ के साथ और इसे मैं प्लेट में निकाल लेती हूँ। पूरी भी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है, इसे भी मैं प्लेट में निकाल लूंगी। ये मैंने दही को बीट करके रखा है पहले से ही। आलू का रायता बनाऊंगी। ये मैंने एक आलू को मैश किया हुआ है, इसको मैं इसमें डाल दूंगी। साथ धनिया डाल दूंगी और स्वाद अनुसार नमक डालूंगी मैं इसमें और थोड़ा सा मैं इसमें भुना हुआ जीरा डाल दूंगी और इसे मैं मिक्स कर लूंगी। और दो से तीन चम्मच मैं इसके अंदर पानी डाल दूंगी। ये हमारा रायता भी तैयार हो चुका है। अब हम थाली तैयार करेंगे। ये मैंने आलू की सब्जी एक कटोरी में डाल दी है और साथ ही ये मैंने पकोड़े लिए हैं। मैंने आलू का रायता लिया है, साथ ही ये मैंने समक के चावल लिए हैं, इसको मैं इस प्रकार से कटोरी से निकाल देती हूँ। ये मैंने थोड़े से फ्रूट कट कर लिए हैं, ग्रेप्स, और ये ऑरेंज लिया है और ये बनाना लिया है, इसको भी मैं इसमें रख दूंगी। और ये मैंने हलवा आलू का रख दिया है इसमें, और साथ ही मैं इसमें पूरी रख दूंगी, पूरी भी रख दी है इसके साथ। मैंने चिप्स लिए हैं, चिप्स के अंदर मैं थोड़ा सा नमक डाल दूंगी और इसे मिक्स कर लूंगी। इतने करारे बने हैं हमारे चिप्स। और इसे भी मैं एक प्लेट में सर्व करूंगी। ये हमारी थाली में सब कुछ लग चुका है। अब हमारी चटनी रह गई है। ये मैंने मिक्सी का जार लिया है और साथ ही ये मैंने धनिया लिया है, धनिया डाल दूंगी। और ये एक हरी मिर्च ली है, इसमें मैं थोड़ी सी दही डालूंगी, नमक डालूंगी, को ग्राइंड कर लेती हूँ मैं। और ये हमारी चटनी पीसकर तैयार हो चुकी है। चटनी को मैं इस छोटी सी कटोरी में निकाल लूंगी। और ये हमारी व्रत की थाली बनकर तैयार हो चुकी है। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।